आज हम लोग आपकी कक्षा 11 में कविवर बिहारी जीद्वारा रचित भाक्ति एवं श्रिंगार के 18 में पद्यांश का यानी की 18 में दोहे का संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और कावि संदर्य लिखना सीखेंगे लेकिन सबसे पहले हम लोग हमेशा की तरह इस दोहे में जितने भी शब्द आये हुए हैं, पहले हम लोग इन सभी शब्दों का सरल अर्थ जानेंगे, फिर उसके बाद हम लोग इसकी व्याख्या को सीखेंगे ठीक है, तो चलिए, सबसे पहले हम लोग इस दोहे में आये हुए सभी शब्दों का सरल अर्थ देख लेते हैं ललन, दिखें ललन का अर्थ है प्रियतम, ललन माने प्रियतम, तो जो नाईका है वो अपने नायक को कह रही है कि ललन यानि हे प्रियतम ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, सलोने, देखें सलोने के दो अर्थ है, सलोने का पहला अर्थ है सुन्दर, सलोने का पहला अर्थ है सुन्दर, और सलोने का दूसरा अर्थ है सलोने, यानि लोना मतलब नमक होता है, तो सलोने मतलब नमक से युक्त, तो आप नमक भी कह सकते कोई दिक्कत नहीं है आरू माने आओर रहे देखे रहे को आप अपनी सुविधा के अनुसार हो भी कह सकते हो कोई दिक्कत नहीं है तो रहे माने हो आती माने अत्यंत या बहुत सनेह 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 मतलब इसनेह से इसके भी दो अर्थ है देखे पहला तो हो गया इसनेह से और दूसरा इसका अर्थ हो गया सनेह मतलब होता है चिकना पदा अर्थ तो आप यहाँ पर घी कह सकते हैं तो इसका दूसरा अर्थ हो जाएगा सनेह स्व मतलब घी से पागी देखे पागी माने पका हुआ पागी माने पका हुआ लेकिन इसको एक साथ यदि हम बोलेंगे सनेह सव पाग तो इसका एक अर्थ हो जाएगा इसनेह से पगा हुआ यानि कि आप कह सकते हैं प्रेमी ठीक है तो जैसे भी बन पड़ेगा हम तनक देखे तनक माने तनिक यानि थोड़ा सा भी थोड़ा सा भी कचाई देखे कचाई के दो अर्थ है यहाँ पर सूरन के लिए कचाई का अर्थ है कच्चापन सूरन एक सबजी है यहाँ पर देखे लिखा है तो सूरन के लिए इसका एक अर्थ है कच्चापन और इस Vayaq की संदर्भ में कपट पूर्ण वयुहार कचाई का दूसरा अर्थ है कपट पूर्ण वयुहार को को देत दूख देखिए देत दूख मतलब दूख देत दूख उलडड दीजिए तो हो जाएगा दुख देता है देखिए सूरन लव, दोनों को एक साथ करेंगे, तो हो जाएगा सूरन की तरह, या सूरन के समान, सूरन एक सबजी होती है, आज मेरे घर आई हुई है, तो चले मैं फोटो लगा देता हूँ, आप देख लिजे, इसी को सूरन कहते हैं, इसकी विशेष्टा ये होती है, कि यदि ये थ मुह को कश्ट देता है, मुह को लाग, मुह मतलब मुह को कश्ट देता है, तकलिप देता है, ठीक है, तो सभी शब्दों का सरालर्थ हो गया, अब हम लोगों को इस दोहे की व्याख्या सीखनी है, लेकिन इसकी व्याख्या को सीखने से पहले, हम लोग थोड़ा सा इसका सं प्रसंग लिख लेते हैं फिर उसके बाद हम लोग इसकी व्याख्या को सीखेंगे ठीक हैं तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसका संदर्भ लिख लेते हैं तो आप संदर्भ heading डालेंगे डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत दोहा हमारी पाठ पुस्तक हिंदी देखिए यदि आप कला वर्ग के विद्यारती हैं तो हिंदी लिखेंगे यदि विज्ञान वर्ग के विद्यारती हैं तो सामान हिंदी लिखेंगे लेकिन यदि आप हिंदी ह लिख देते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है चुकि आप में सामान्य हिंदी का पेपर आता है इसलिए मैं बार-बार कहता हूं कि आप सामान्य हिंदी लिखिए जो विज्ञान वाले हैं ठीक है तो एक बार फिर से सुन लेजिए प्रस्तुत दोहा हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी या सामान्य हिंदी के काव्य खंड में संकलित भाक्त एवं शिरिंगार शिर्शक से उद्धिरित है इसके रचैता कविवर बिहारी जी है पूर्ण बिराम लगा देंगे और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा चलिए अब इसका प्रसंग भी लिख लेते हैं तो आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत दोहे में अपने नायक से रूठी हुई नायका उसे उलाहना दे रही है पूर्ण बिराम लगा देंगे और आपका प्रसंग भी पूर हो जाएगा चलिए अब हम लोगों को इस दोह की व्याख्या सीखनी हैं तो देखिए एक बार मैं इस दोह की व्याख्या आपको साधारन तरीके से बता देता आप सुन लिजिए कि आखिर इस दोहे में है क्या फिर उसके बाद जब हम लोग एक एक शब्दों का प्रयोग करके फिर से इसकी व्याख्या को सीखेंगे तो आपको सब कुछ बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी ठीक है तो चलिए एक बार हम लोग साधारन तरीके से जान लेते हैं कि आखिर इस दोहे में है क्या तो देखिए इस दोहे में है क्या कि जो नायक है वो थोड़ा सा चंचल है और चंचल होने के कारण जो नायक है वो कभी कभी दूसरी इस्तिरियों के पास दूसरी औरतों के पास चला जाता ह और उनसे मुस्कुरा करके बात कर लेता है और नायक का यह जो कार्य है नायका को बहुत ही दुखी करता है नायका को बहुत ही कष्ट और पीडा देता है तब नायका अपने नायक को ताना मारती हुई उसको उलाहना देती हुई कहती है क्या कहती है वही इस दोहे में दिया ग तो जो नायका है वो अपने नायक को उलाहना देती हुई कहती है कि हे प्रियतम ललन हे प्रियतम यद्यपि तुम बहुत ही सुन्दर हो और प्रेम में सनेहसो प्रेम में और प्रेम में अत्यधिक पगे हुए हो यानि तुम मेरे प्रेमी भी हो तुम मुझे बहुत ही प्रेम करते हो लेकिन ये जो तुम्हारा थोड़ा सा तनक थोड़ा सा आगे नायका कहती है किन्तु ये जो तुम्हारा थोड़ा सा कपट पूर्ण ब्योहार है कचाई पहला आर सूरन की तरह मुझे दुख देता है। जिस तरह से सूरन नमक सलोने दुशरा आर्थ लेंगे नमक। जिस तरह से सूरन नमक अरू और सूरन नमक और घी में सनेहसो घी में पके होने के बाद भी पाग पके होने दूसरा रत लेंगे पके होने के बाद भी यदि थोड़ा सा भी तनक थोड़ा सा भी यदि थोड़ा सा भी कच्चा दूसरा रत लेंगे कच्चा रह जाता है तो वह मुह मुह सरल है तो वह मुह में लगता है यानि मुह को कश्ट देता है उसी प्रकार से तु करता है पूर्ण विराम लगा देंगे और यही आपकी व्याख्या होगी आप इसको सुन के भी लिख सकते हैं लेकिन चलिए आप लिखेंगे कैसे एक एक शब्दों का प्रयोग करके फिर से इसकी व्याख्या को सीखते हैं तो देखिए सबसे पहले आप व्याख्या डालेंगे डैश डालेंगे और डैश डाल करके पहले थोड़ा सा आपको अपनी तरफ से जोड के लिखना पड़ेगा आपको अपनी तरफ से क्या जोड करके लिखना पड़ेगा ध्यान से सुनिए प्रस्तुत दोहे में नाई का अपने नायक को उलाहना देती हुई कहती ह कि हे अब लाइन पर आजाएए हे प्रियतम ललन प्रियतम हे प्रियतम यद्य पितुम इतना भाव के अमसार अपने से जोड़ लेजिए यद्य पितुम बहुत ही सुन्दर सलोने बहुत ही सुन्दर और अरु और बहुत ही सुन्दर और प्रेम में सनेहसो प्रेम में अत्यध पगे हुए हो, किन्तु तुम्हारा थोड़ासा कपट पूर्ण ब्यवहार सूरन की तरह दुख देता है अर्थात जिस तरह से सूरन, नमक और घी में पकाने पर भी यदि थोड़ासा कच्चा रह जाता है तो वह मुह को कश्ट देता है, मुह लाग मुह को कश्ट देता है उसी प्रकार से तुम्हारा दूसरी इस्तरी के पास जाना और मुस्कूराना मुझे बहुत ही दुखी करता है पूर्ण बिराम लगा देंगे और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी चलिए अब इसी व्याख्या को बिलकुल फ्लो में तेजी से सीखते हैं तो देखिए मैंने कहा कि सबसे पहले आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे डैश डालेंगे और डैश डाल करके पहले थोड़ा सा लिखेंगे क्या लिखेंगे एक बार फिर से सुन लिजिए प्रस्तुत दोहे में नायका अपने नायक को उलाहना देती हुई कहती है कि हे अब लाइन पराजाईए हे प्रियतम यद्यपितुम बहुत ही सुन्दर और प्रेम में अत्यधिक पगे हुए हो किन्तु तुम्हारा थोड़ा सा कपट पुन ब्यवहार मुझे सूरन की तरह दुख देता है अर्थात जिस तरह से सूरन को नमक और घी में घी में पकाने पर भी यदि वह थोड़ा सा कच्चा रह जाता है तो मुह को कश्ट देता है उसी तरह से तुम्हारा दूसरी इस्तिरी के पास जाना और मुस्कुराना मुझे बहुत ही दुखी करता है पुर्ण विराम लगा देंगे और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी देखिए जैसे मैंने आपको व्याख्या बताई है वैसे ही मैंने लिखा भी है तो चलिए मैं आपको पढ़के भी सुना देता हूँ तो देखिए आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे डैस डालेंगे और डैस डाल करके पहले थोड़ा सा लिख लेंगे क्या लिखेंगे देखें प्रस्तुत दोहे में नाई का अपने नायक को उलाहना देती हुई कहती है की अब यहां से व्याख्या है कहती है की हे प्रियतम यद्य पितुम सुन्दर हो और प्रेम में अत्यधिक पगे हुए हो अर्थात तुम प्रेमी भी हो किन्त तुम्हारा थोड़ा सा कपट पुर्ण ब्यवहार मुझे सूरन की तरह दुख देता है जिस तरह नमक और घी में पका हुआ सूरन थोड़ा सा भी कच्चा रह जाने पर मुख को कश्ट देता है उसी तरह उसी तरह से तुम्हारा दूसरी इस्तिरियों के पास जाना और मुश्कूराना मुझे बहुत ही दुखी करता है पुर्ण बिराम लगा देंगे और आपकी जो व्याख्या है वो पूरी हो जाएगी चलिए अब थोड़ा सामलुक कावे संदरे भी देख लेते हैं तो यदि रस की बात करें तो श्रिंगार रस है छंद की बात करें तो दोहा है यदि अलंकार देखा जाए तो इसमें उपमा, श्लेष और अनुप्रास ये तीन अलंकार है यदि आप देखना चाहें कहां पर है तो चलिए हम लोग पद्याश पर दोहे पर थोड़ा सा चलत पुन्रावृति है तो अनुप्रा सलंकार यहाँ पर नायक की तुलना सूरं से की गई है तो उपमा लंकार और यहाँ पर देखें सलोने के और कचाई के सनेह के दो-दो अर्थ है तो यहाँ पर शिरे सलंकार भी मिल जाता है चलिए आगे देखते हैं यदि हम लोग भाषा की बात करें तो इस दोहे की भाषा ब्रज है शैली इसकी मुपतक है गुण इसमे माधूरी है और शब्द शक्ति व्यंजना है